Hello students, how are you all? I hope you all are safe and fine at your homes. So yes, we were learning about wool and processing of wool. हम natural fibers chapter पर रहे थे, उसमें हम प्रोसेसिंग ऑफ वूल के बारे में पढ़ रहे कि वूल कैसे प्रोसेस होता है। तो सबसे पहले हमने पहले स्टेप पढ़ी थी कि rearing and breeding of sheep, sheep को ब्रीड कराया जाता है और पाला पोसा जाता है, ठीक है, जानवरों को, जिससे वूल को लेना है। Now next step, in wool की शेयरिंग की जाती है, है ना। जैसे बार बार आपके हेयर को कट करता है वैसे ही वूल की शेयरिंग की जाती है, मतलब इनके हेयर्स निकाले जाते हैं इनकी बॉडी से। देन स्काउरिंग, स्काउरिंग मतलब साफ़ करना, धोना। तो इस वॉल वूल को सोपी, हॉट सोपी वाटर से बार बार वॉश किया जाता है। तब तक वॉश किया जाता है जब तक कि पानी पूरा गंदा नहीं हो जाता। देन सॉर्टिंग, इसे सॉर्ट किया जाता है। तो बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के वूल होते हैं, ठीक है, शीप की बॉडी में उसे अलग-अलग सॉर्ट किया जाता है, अलग किया जाता है उसे। देन ड्राइंग, उसे ड्राई किया जाता है। बार बार धोने के बाद उसे क्या किया जाता है, ड्राई किया जाता है, रिंस किया जाता है ना। हम कपड़े ड्रायर, ड्रायर में डालते हैं मशीन के, तो वो कैसे रिंस हो जाते हैं, ड्राई हो जाते हैं। तो वैसे ही वूल को भी बड़े बड़े ड्रायर्स में डाल के और ड्राई किया जाता है। ये इसका मशीन ड्राई है, ठीक है, जहाँ पे कमर्शियल यूज़ में जब ड्राई करते हैं उन्हें। बट जब इन्हें डोमेस्टिक स्केल पे ड्राई करते हैं, डोमेस्टिक स्केल मतलब छोटे लेवल पे, ठीक है, घरों में जब उससे ड्राई किया जाता है तो ऐसी जगह रखा जाता है जो कि सूखी और हॉट हो, जहाँ पे थोड़ी गर्मी हो, तो ऐसी ड्राई जगह पे रखा जाता है। बट डायरेक्ट सनलाइट में कभी नहीं रखा जाता, ठीक है। वूल को डायरेक्टली सनलाइट में या डायरेक्ट धूप में नहीं सुखाते, बट ऐसी जगह पे सुखाते हैं जहाँ पे गर्मी भी हो और सूखा भी हो। देन उसके बाद उसे कलर किया जाता है, उसे रंगा जाता है ना। स्वेटर्स जो हम पहनते हैं कितने कलरफुल होते हैं, तो उन्हें कलर किया जाता है। तो the natural colour of the fleece is brown. जो नेचुरल कलर है उस फ्लीस का, जो वूल का नेचुरल कलर है वो कैसा है, ब्राउन है या ब्लैक या ऑफ वाइट होता है, है ना। जो शीप्स के नॉर्मली कलर होते हैं वो कलर का उनका वूल होता है, बट उन्हें अच्छा दिखाने के लिए, अट्रैक्टिव बनाने के लिए क्या किया जाता है, उन्हें रंगा जाता है, कलर किया जाता है और उसी को कहा जाता है डाइंग। तो the wool can be dyed easily as it readily accepts dye colours. Wool में पानी सोखने की बहुत ज़्यादा क्षमता होती है, इसीलिए वो जो डाई है, जो कलर है, वो भी इजीली सोख कर लेता है, सोख लेता है, तो वो इजीली कलर हो जाता है और अच्छे कलर्स में वूल हमें मार्केट में मिलता है। देन डाई करने के बाद क्या किया जाता है उसे? रोलिंग इनटू यार्न, उसे यार्न बनाया जाता है, उसका धागा बनाया जाता है, थ्रेड जैसा बनता है वो। तो the fleece fibre are really finally straightened. तो जो फ्लीस फाइबर जो मिला है वो उसे स्ट्रेट किया जाता है। तो comb and rolled into yarn. तो सबसे पहले उसे कोम्ब करते हैं, ठीक है, उसे जैसे कि हम अपने बालों को कोम्ब करते हैं तो हमारे बाल कैसे स्ट्रेट हो जाते हैं, ठीक है। अगर स्ट्रेट नहीं भी होते तो एक जो उसमें जो लूप्स होते हैं वो निकल जाते हैं, ठीक है। तो वैसे ही कोम्ब को भी, वैसे ही यार्न को भी कोम्ब किया जाता है। देन रोल्ड इनटू यार्न, और उसे रोल किया जाता है, ठीक है, उसे रोल करके रख दिया जाता है। The straightening and stretching the fibre to obtain maximum spinning. Fibre को स्ट्रेट करना, सीधा करना और स्ट्रेच करना, खींचना, कब तक? जब तक कि उसकी जो मैक्सिमम स्पिनिंग कैपेसिटी है वो ना आ जाए। मैक्सिमम स्पिनिंग कैपेसिटी मतलब जब तक वो बिल्कुल अच्छे से फाइन फाइन थ्रेड नहीं बन जाए। तो both the longer and the shorter fibre have different use. तो जो लॉन्ग फाइबर है और जो शॉर्ट फाइबर है दोनों के डिफरेंट यूजेस है। तो क्या यूजेस है? लेट्स सी. जो लॉन्ग फाइबर होते हैं उन्हें स्वेटर बनाने के यूज़ में लिया जाता है और जो शॉर्ट फाइबर होते हैं उसे बुन के और कपड़े बनाए जाते हैं, वुलन क्लोथ्स। नाउ यहाँ पे आपको रीअरेंज करना है। तो यहाँ पे ये जो सारी प्रोसेस है ये अरेंज्ड है, ये अरेंज नहीं है, ठीक है, इसे अरेंज करना पड़ेगा। तो इसको कैसे अरेंज करेंगे? तो सबसे पहले क्या करेंगे, इन सब में से सबसे पहले फ्लीस को वॉश करेंगे, देन सुखा के उसे ड्राई करके और फिर सॉर्ट करेंगे। अब सॉर्ट करने के बाद क्या किया जाएगा, उसे कॉम्ब किया जाएगा, ठीक है। उसके बाद then what should we do, roll करेंगे या स्पिन करेंगे? हम उसे पहले रोल करेंगे, देन उसे क्या करेंगे, स्पिन करेंगे, ठीक है, उसे बुनेंगे, उसका जो बनाना है मटेरियल से वो बनाएंगे, सबसे लास्ट में करेंगे वो, बट उससे पहले क्या करेंगे, रोल करेंगे। Five single strands of wool yarn twisted together, उसे रोल करेंगे, ठीक है। Then we will spin it. Now health hazards in wool industry. Wool industry में जो काम करते हैं उनके लिए बहुत हेल्थ हैजार्ड्स, हैजार्ड्स मतलब बहुत नुकसान भी हो सकते हैं उन, उनके लिए ये खतरनाक भी हो सकता है। तो लेट्स सी कि वूल इंडस्ट्री में काम करना कैसे हैजार्डियस हो सकता है, बुरा हो सकता है। तो workers who are involve in process of raw wool often suffer from sorter disease, also known as anthrax. Sorter disease मतलब जो सॉर्ट करते हैं उन्हें ये डिसीज होती है, this are disease anthrax. तो एंथ्रेक्स This used to be a deadly disease, ये बहुत डेडली डिसीज होती थी। However now we have good treatment, अभी इस डिसीज का ट्रीटमेंट अवेलेबल है। We also have effective vaccines against it, effective vaccines भी लगाई जाती है इसके लिए ताकि ये डिसीज ना हो। तो एंथ्रेक्स में लुक, एंथ्रेक्स में बॉडी पे कहीं कहीं ऐसे निशान हो जाते हैं, ठीक है। Now asthma, bronchitis and allergies. Asthma, bronchitis, सांस से रिलेटेड प्रॉब्लम भी होती है। सांस से रिलेटेड प्रॉब्लम क्यों होती है लोगों को? क्योंकि जैसे जहाँ पे वूल सॉर्ट कर रहे हैं या वूल से रिलेटेड कोई काम कर रहे हैं तो जो शीप का हेयर है, जो शीप के हेयर्स है छोटे छोटे, वो उनके नाक में चले जाएँगे उस ड्यूरेशन में, है ना, रिस्पायर करते टाइम, सांस लेते टाइम। तो जब वो उनकी बॉडी में एंटर करेंगे तो वो प्रॉब्लम क्रिएट करेंगे और उनसे बीमारियाँ हो सकती है, अस्थमा, ब्रोंकाइटिस, एलर्जीज, उन्हें इनहेल करने की वजह से, ठीक है, उन शीप हेयर को इनहेल करने की वजह से सॉर्ट या धोते टाइम ये सारी चीज़ें हो सकती है। Now some other common health problems included back pain, neck pain, dehydration, fatigue और, और भी बहुत सारी प्रॉब्लम्स है। तो उन्हें ये सारे काम करने में नेक पेन हो सकता है या डिहाइड्रेशन, देन फैटिग, थकान ज़्यादा हो सकती है, कट्स लग सकते हैं और बहुत सारी स्किन प्रॉब्लम्स भी हो सकती है। क्यों? क्योंकि शीप हेयर्स है, है ना, वूल क्या है, शीप हेयर है, उनके साथ वर्क करते टाइम उन्हें स्किन प्रॉब्लम्स, एलर्जीज भी हो सकती है। I hope you understood it till now, and if you have any doubts you can ask me in the comment section below, and don't miss the live session. You can ask as much as doubt as you want in the live section. Thank you for watching.